आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यूपी पुलिस परीक्षा रद्द हो गई है, बहुत बड़ी खुशखबरी छात्रों के लिए। और हम सबने, मैंने भी लेक्चर्स बनाए और सब बहुत बढ़िया रहा। लखनऊ में इको गार्डन में प्रदर्शन हुए, मैं नहीं था लखनऊ में, वरना मैं ज़रूर जाता। तो ये सब हुआ। अब देखिए बड़ी बातें क्या हैं, जश्न का माहौल है बच्चों में, ठीक है। सत्रह अठारह फरवरी को ये परीक्षा हुई। थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड दे देता हूं। डेढ़ सौ सवाल थे, तीन सौ नंबर की परीक्षा थी, zero point five zero negative marking, Hindi हो गया, जनरल नॉलेज हो गया, मैथ्स हो गया और रीजनिंग हो गया, ये चार पेपर थे। अब साठ हजार पदों पे ये परीक्षा थी, पचास लाख लोगों ने दी, लेकिन जैसे ही पेपर दे के वापस आए, पेपर लीक। अब यहां पे क्या हुआ कि पहले तो उत्तर प्रदेश प्रमोशन बोर्ड ने कहा कि ये भ्रामक जानकारी है, ये र्यूमर्स हैं जो बताए जा रहे हैं पेपर लीक, क्योंकि इससे पहले एसटीएफ का गठन किया और दो सौ सत्तासी गिरफ्तारियां हुई थी। तो जब यूपी पुलिस प्रमोशन बोर्ड है, उन्होंने कहा, जिसने एग्जाम को कंडक्ट करवाया है, लगभग चौबीस सौ सेंटर्स बनाए गए थे, कि ये गलत है, ऐसा कोई भी पेपर लीक नहीं हुआ। फिर उसके बाद बोला कि अगर पेपर लीक हुआ तो शिकायतें करें। डेढ़ हजार शिकायतें, कंप्लेंट्स दर्ज कराई गई और पूरी कॉपी दी गई कि भैया देख लो, पेपर लीक की आप बात कर रहे हो तो ये सामने है आपके। अब एक बहुत बड़ी बात दोस्तों ये है, मुझे लगता है कि ये बोर्ड को स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए था, क्योंकि अब परीक्षा रद्द हो गई, इसका मतलब पेपर लीक हुआ। तो पहली बात तो जो बोर्ड ने कहा वो गलत था, है ना, तो अब वो गलत साबित हो गया एक तरीके से। फिर उसके बाद योगी आदित्यनाथ का स्टेटमेंट आया जो कि बहुत अच्छा था। उन्होंने कहा कि परीक्षा रद्द करवाते हैं हम, और अब छह महीने के अंदर अंदर परीक्षा दोबारा होगी, विद इन सिक्स मंथ्स। और देखिए अब परीक्षा में खर्चा बहुत होता है, सेंटर इधर के उधर फेंक दिए जाते हैं। तो बोला कि जो नगर परिवहन है वो कोई भी पैसा नहीं लेगा जिस दिन परीक्षा होगी। जो स्टूडेंट है एडमिट कार्ड दिखाएं और उनसे कोई भी पैसा नहीं लिया जाएगा, राइट। फॉर्म दोबारा आपको नहीं भरना है, परेशान मत होइए, परीक्षा दोबारा होगी, आपके एडमिट कार्ड दोबारा आएंगे बस। तो अब तीसरा बात उन्होंने बोली कि देखो जो भी इसमें शामिल हैं, जो भी इसमें लिप्त हैं, उनको बख्शा नहीं जाएगा। जिन्होंने भी बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया है उनको हम छोड़ेंगे नहीं। तो बाबा का आदेश है। लेकिन बात इतनी से थमती नहीं है दोस्तों। देखिए परीक्षा हो जाएगी, फिर लीक हो जाएगा।
आरओ एआरओ बहुत बच्चे बोल रहे सर आरओ एआरओ को लेकर भी कल बहुत प्रदर्शन हुआ, यूपी पीसीएस के दफ्तर के बाहर प्रदर्शन हुआ, किसी को निकलने ही नहीं दिया गया। उसकी जांच चल रही है, अभी उस पर कोई कमेंट नहीं आया क्योंकि उस पर भी है कि ये पेपर लीक हुआ है। अब एक चीज आप समझिए कि मैं हूं या कोई अभ्यर्थी है, उसने तैयारी की, जैसे मैं सूर्या का नाम लेता हूं, मेरे स्टूडेंट, उसने तैयारी की, अब उसने वो काफी समय से तैयारी कर रहा है। अब चलिए ये यूपी पीसीएस या यूपी पुलिस का जो पेपर उसने तैयारी की, एक साल उसने तैयारी पे लगाए। अब एक तो सेंटर कहां से कहां फेंक दिया, वहां पे गया भीड़ भाड़ में धक्के खा के पैसे खर्च करके, जो कि स्टूडेंट के पास होते नहीं है, वहां पे वो एग्जाम देने गया। उसको लगा इस बार हमारा सिलेक्शन पक्का, बहुत बच्चों ने बात बोला, वो आया, उसको पता चलता पेपर लीक हो गया, दिमाग खराब हो जाता। मैं इससे गुजरा हूं। ए ट्रिपल ई का जब मेरा पेपर था दोस्तों, तो मेरे ए ट्रिपल ई का पेपर बहुत टफ आता है, कई बार तो आईआईटी से टफ आ जाता है। तो मेरे उसमें नब्बे सवाल आते थे उस समय, तीस मैथ्स, तीस केमिस्ट्री, तीस फिजिक्स। तो मैंने केमिस्ट्री के तो मुझे याद है कि मैंने तीस में से सत्ताईस सही थे, लेकिन फिजिक्स करनी शुरू की तो बीस के बीस सवाल मेरे सही थे। एनआईटी त्रिची मिल गया इस बार, मुझे ऐसा लग रहा था। एकदम से एक महाशय आता कहता पेपर मत करिएगा, पेपर लीक हो गया, दिमाग उड़ गया मेरा। ये उनसे पूछे जिनका पेपर अच्छा होता है, बहुत गुस्सा ही। फिर जब वापस दोबारा जब पेपर आया तो पता नहीं क्या था, बट वो उस, उस हिसाब से मेरा पेपर हो ही नहीं पाया। ये होता है। हालांकि अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है कि पेपर को रद्द किया गया, इसमें एक सेकंड चांस भी मिलता है, लेकिन बात यह है कि फ्रस्ट्रेशन बहुत होती है। अब बोला तो है कि छह महीने के अंदर करवाएंगे, कब करवाएंगे ये भी बात है, बट छह महीने के अंदर बोला है तो छह महीने के अंदर ही होना चाहिए। दूसरा पॉइंट ये है कि भाई देखो, मेरी तो ये दो तीन रिक्वेस्ट है प्रमोशन बोर्ड से। एक रिक्वेस्ट ये है, अगर हो सके तो ऑनलाइन परीक्षा करवा दो। मुझे नहीं पता यूपी पुलिस का फॉर्म कितने का था, पर राज्य को अगर कमाई हुई है, क्योंकि बहुत लोगों ने भरा, उसी से राज्य अपना खर्चा निकालती है और एग्जाम कंडक्ट करवाती है। तो मैं ये कहूंगा कि इसका अगर हो सके तो ऑनलाइन करवा दो, पेपर लीक होगा ही नहीं। टीसीएस को ठेका दे दो, जैसे बैंक का एग्जाम होता है ना, कितना शानदार, सबसे बेस्ट UPSC से भी अगर बेस्ट मुझे लगता है ना तो बैंक का एग्जाम लगता है। क्या होता है उसमें? ऑनलाइन होता है, एक महीने पहले नोटिफिकेशन, पंद्रह दिन के अंदर पेपर, एक महीने बाद, एक डेढ़ महीने बाद इंटरव्यू और ज्वाइनिंग, वो तुरंत फटाफट with in four to five months आपको, आप जाके ऑफिस जा रहे होते हैं और छठे मंथ में आपको सैलरी आ रही होती है। अब उनका टीसीएस को दिया गया टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, बढ़िया है, सॉफ्टवेयर अपडेट रहते हैं, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होता है, और सबसे बड़ी बात सेंटर भी अच्छे होते हैं। जैसे कुछ बच्चे कहते हैं सर सेंटर पता नहीं कहां डाल दिया, मैं तो परेशान हो गया।
तो एक मेरी और दरखास्त रहेगी कि सेंटर प्लीज सर, कोई अगर सुन रहा है तो सेंटर हो सके, चाहे यूपी पीसीएस हो चाहे यूपी पुलिस हो, उसी के ही शहर में डालिए। इससे क्या होगा ना, इससे दूसरों को परेशानी नहीं होगी, क्योंकि देखिए जब सेंटर आप बाहर डालते हैं तो रेलवे स्टेशन से लेकर बस स्टेशन तक भीड़ आ जाती है, कई बार ये कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। तो एक तो दूसरों को भी परेशानी होगी और स्टूडेंट्स को तो होगी ही नहीं। अगर आप उन्हीं के ही घर में भाई देखो आपको अभ्यर्थी तो उतना ही है ना, बस क्या है आपको डालने बाहर है, मतलब डालने वहीं पे है, ऐसे आप बाहर डाल देते हो तो क्या ही प्रॉब्लम है। अगर बहुत ज्यादा हो गए तो 50-60 किलोमीटर के रेडियस में डाल दीजिए, बट बहुत दूर 100, 200, 250 किलोमीटर डालने का कोई मतलब नहीं रहता है, क्योंकि आप उतना सफर करके जाएंगे। अब देखो ज्यादातर स्टूडेंट जो होते हैं ना, वो पैसा नहीं होता, कमा तो रहे तो कमा रहे होते जॉब क्या चाहिए, चाहिए उनको। तो अब क्या होता है कि वो, अ, पैसा नहीं खर्च करते, और जैसे मान लीजिए कि कल सुबह पेपर हुआ तो रात में ही निकलेंगे, अब वही प्लेटफॉर्म पे सो गए। अब देखिए जब आप पेपर देने जाते हो ना तो आप प्रॉपर नींद लीजिए, अच्छे से तैयार होके जाइए, फ्रेश होके जाइए। अब वैसे ही इतना ज्यादा फ्रस्ट्रेशन, इतनी ज्यादा परेशानी होती है, क्या पेपर देगा। मेरे भैया थे, ऐसे ही गए थे और पेपर में सो गए। तो वही बता रहे कि अगर सेंटर आप एक शहर में डाल सके तो यह बहुत ही शानदार हो जाएगा, बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। तीसरा पॉइंट, चलो ऑनलाइन नहीं करवा रहे हैं, बट आप UPSC, अ, के जो लोग हैं, ठीक है, जो बोर्ड मेंबर्स हैं या जो पेपर कंडक्ट करवाते हैं, उनसे जरूर आप राय लें कि इसको सशक्त बनाने के लिए और क्या किया जा सकता है, है ना। और चौथी चीज, वो कानून लागू करिए, तगड़ा कानून लागू करिए, तुरंत उसको नोटिफाई करिए जो आप चीटिंग के ऊपर बिल लाए हैं, ताकि ऐसी जो चीजें हैं वो दोबारा ना हो सके। और मुझे ऐसा लगता था कि थोड़ा कॉम्पनसेशन दिया जाना चाहिए था स्टूडेंट को, पर चलो कोई बात नहीं, जो है जो भी मिला ठीक है। बट अभी आर ओ ए आर ओ का क्या, उस पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह है, तो उसकी जांच चल रही है। तो भैया आप छह महीने हैं, तैयारी पे लग जाओ, फिर से लग जाओ, और बाकी अभी और भी एग्जाम्स आएंगे, आप उनकी भी तैयारी करते रहो। तो ये कुछ मेरी, अ, रिक्वेस्ट है और ये लेक्चर था। तो I hope आपको समझ में आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.